कि दैस्ट कोश्चन नमबर 140 फ्रम सीवीसी 2012 पेपर अट्मॉस्ट इंपॉर्डेंट कोश्चन वाइट इस अट्मॉस्ट इंपॉर्डेंट दरीजन इस उसने डुमें नहीं दे रखी पिछले अभी तक जितने कोश्चन्स हम कर रहे हैं तो इल्जेब्रिक के पॉलिनॉमिल सबसे पहले जॉब हमारा होगा तो डिफाइन इस डुमें इस पॉइंट क्लियर अभ्यार से रखीएगा सबसे डुमें में दो चीजे एक फंक्शन है और एक ही है आपको यह लोग का लौग के कुश्चन में तीन कंडिशन होती थी नहीं याद अगर आपको याद ओ लोग एक्स तुदा बेस एगर एंड के बराबर है तो क्या कंडिशन थी ए शुड़ भी एक एन नौट भी एड़ एक शुड़ भी अब कोई बेस नहीं है इसका में पेस यह इस इस अने प लिए तो यहां बें मैं क्या लिख दू कि 1 प्लस X है एस टुबी ग्रेटर दैं जीरो इसका मतलब एक्स हैस टूबी ग्रेटर दें तो दुमें का एक पार्ट क्लियर हो गया शुड़ अब बेटा लॉग कभी भी लाग ऐसा दिखता है यह लाग फंक्शन है तो इसका बेस कुछ नहीं लिखा होता है इसका मतलब बेस है इसमें यह दोनों कंडिशन अपने हो गई तो भी की वेली होती है टू पॉइंट सेवन एट और सो अब अगली कहानी यह बचा को यह तो वन प्लस X को मैंने ग्रेटर देन जीरो पूट कर दिया कानी पगड़ में तो पहली ड आजाओ ऊपर एक वन्सट्वी और में फंक्षेट काहां पर कर अच्छाण यह टू-प्लस-प्लस-पांट भी को तेंक्यू चलिए यहां पे टू-एक लगा सेक्सक्राइश की बात हो रही है ध्यांसा मेने इस प्यंट को यूँमैट यह पॉलिनिवी फंक्शन है पॉलिन आपन तो प्लस एक सब्सक्राइब दिनोमीनेटर चाहिए को फोली नहीं कहते हैं क्योंकि दुनिया इसको ऐसे परती है तुए इंटो वर्न अपन टू प्लस एक्स तो डिनॉमिनेटर में आते हैं पॉली नहीं रहा और वन अपन एक स्टाइप का डुमें क्या थी एक शुड टू इसका मतलब यहां पे लिकुँं टू प्लस एक्स शोड नॉट बीकॉल टू इसका मदलब एक्स शुड नॉट वीकॉल टू है वाईसाग नूमबर लाइन सोचो माइनस वन बढ़ा के माइनस टू बढ़ा तो मेरा इन दूनों की की। इंट्रिक्षिंटीन और में क्या आगे X is greater than minus 1 अब पढ़ते हैं question पे तो domain निकालना सबसे important होता अब अब आते हैं question के derivative पे एफ देश एक्स लोग का derivative लोग यू का 1 over you very good इंटी derivative of you 1 का derivative 0 x के derivative 1 कुछ लिके नहीं जोरते हैं माइनस यहां क्या लगने वाल है excellent question rule यहां लगा 2 plus x को होल स्कूर 2 plus x into derivative of numerator derivative of numerator is 2 minus denominator into derivative of numerator is sorry कुछ गलत कर गया sorry denominator derivative of numerator numerator into derivative of denominator which is 1 is that okay sure अब यह बना मेरे पास 1 over 1 plus x minus 4 plus 2 x minus 2 x तो यह बना 4 upon 2 plus x शूर और दुल्यां इसको ऐसे भी पर सकती है नहीं चल फोर ही रहन दो एक स्टेप और कर लेते हैं क्या यह बात समझेंगे अब जो स्टेप करने जाए उसको द्यान से स्कैच करना LCN लिया तो 1 plus x into 2 plus x का whole square यहां अगे 2 plus x का whole square minus 4 into 1 plus x शूर अजी यह बन गया मेरे पास 4 plus x square plus 4 x minus 4 minus 4 x upon 1 plus x into 2 plus x का whole square अब यह मेरे पास ले देके बना एफ डैस एक्स क्या बना एक स्क्वेर ओवर 1 plus x into 2 plus x का whole square शूर बोलिये अब बात करते हैं किसकी वेवी कव की चर्चा की यह क्या है यह जब बिलकुल पॉजिटिव है वह मेरी वेवी कर तो कभी भी तकलीफ नहीं देते हैं आई यह याद होगा आप सबको इस पॉइंट क्लियर इस पॉइंट क्लियर तो जो शोर शोर पॉजिटिव हैं वी और दोस अंडर्सूट अब अगली इंपॉटेंट पॉइंट प सब्सक्राइब कितनी 0 बनी टेकनिकली बनी एक्स एक्स इकोल टू माइनज फाट तक इंपॉटेंटेंट ची मिस सिखा रहा हूं यह 0 है एक स्क्क्वेर को जीरो पुट किया तो जीरो आया बुलो और एक स्क्वेर्स टू को जीरो पुट किया तो क्या आया माइमस टू श्रुर श्ओर अब जो हर्शमित आपका point था square वाले cases में क्या करते हैं वाई रही टॉप corner से जीरो किसने दिया था इनमें से जीरो किसमें दिया था एक स्क्राइब उसकी पावर क्या है वह बावर एवन इवन का मतलब अब यह काव नीचे नहीं आई भी उपर ही वापस नूट जाएगी अब गई वन के बास वन किस ने दिया एक लीनियर फंक्शन ने वन प्लस एक्स की होल पावर क्या है वन और ना कुरान यह उपर से इपावर के दूब कर जाएगी माइनस तो किसफे दिया है अजी मैं आ रही है सब आ रहा हो मैनस स्क्वेर कह नीचे जाहेगे यह नीचे की वापस नीचे रहे है और पावर में वे इवन डाइक्षन बदलती है और इवन पावर में डाइक्षन नहीं बदलती है इसका मतलब positive positive negative अभी आज important point खतम नहीं हो इस question गए अगला important point जेल न टू प्लस X का whole square denominator में क्या नहीं आना चाहिए minus two क्या नहीं आना चाहिए तो यहां लग वाइट गहूं शूर क्या लग गई white ball का मतलब अभना है we are not considering that value in our solution one यह यहां तक समझ आया को सब्स करो एक्सक्राइब अगर सलूइशन में है नहीं कर सकते थे वाइट बॉल का मतलब होता है we are not considering this as a part of the solution मनलब x की value minus 1 नहीं हो सकती और x की value minus 2 नहीं हो सकती पहली बात वरना एक और तरिक्ते से समझो इसकी domain क्या थी greater than मनलब मुझे इदर का तो सोचना ही नहीं मुझे इदर से उदर का सोचना है क्या यह बात समझ आई मुझे इदर से उदर का सोचना है that's it understood अब important point record यहां से आगे क्यों बड़े हमारा function क्या था question क्या क्या था show that function is increasing or decreasing तो हमने इदर का तो सोच नहीं क्या है मैं इसको भूल जाओ सारे बाट को कोई देना देना नहीं कोभी domain क्या कह रही है x is greater than minus 1 minus 1 से इदर function कैसा है always increasing क्या है अब मैं क्या यहां पर लिख दूँगा ज्यांसे समझना एक important point और समझा दो log 1 क्या होता है 0 plus 2 में और plus 1 important questions को रख बनते हैं जब आप इसके अंदर values put करके देख रहे हो आप generally increasing आप क्या लिखो के fx is increasing in minus 1 open to infinity yes or क्या आप सब लोग इस point को agree करते हो sure पर मैं यह नहीं लिखूँगा क्यूं मैंने जैसे ही यहां पर x की value 0 put की पर यहां क्या फंक्शन अपना behavior बदलते हैं पर यहां क्या फंक्शन अपना behavior बदला है वो इंक्रीजिंग का इंक्रीजिंग रहा वो इंक्रीजिंग का इंक्रीजिंग रहा बद मैं एक और view point से सोच आँ अगर मैं इस function में x की value 0 put करूँ log 1 क्या हो गया 0 2x over 2 plus x 0 over 2 0 बना तो 0 ही function आया बद 0 function में एक defined function ही तो हुआ fx अगर 0 है तो it is a 0 polynomial answer यह लिख सकते हैं जबकि मेरे पास answer क्या लिखा हुआ है minus 1 से 0 union 0 से infinity मेरे पास answer यह लिखा हुआ है yes or no मैं इस चीज़ को neglect क्यों करूँ मेरी 0 domain क्लिक कर रही है हर जगा कहा बे very good very good यह इसने reject किया वो कहरे है अगर मैं यहां पर x की value 0 put करता हूँ नहीं नहीं हमारी value आई x की value 0 पे चेक करना है न माइनस 1 से 0 को accept कर रहे है माइनस 1 से infinity लिख दिया मैंने माइनस 1 से infinity के पीच में माइनस 1 तो 0 भी आ रहा है please understand this point understood मैंने को यह नहीं समझ आ रहा कि उन्होंने जो answer यह दिया है क्या यह answer है न क्योंकि यह 0 neglect क्यों कर रहे है neglect करने के कोई condition होनी चाहिए यहां पे अगर x suppose square के बजाए होता power अकेली x odd power मैं 0 neglect करता कहानी पकड़ में आई तो मेरा answer बन रहा है minus 1 to infinity करें नोट यह answer change कर देजियो sheet में